2024 में चुनाव भी है।
चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं है, इधर तो नित्य चुनाव है,
अच्छा, एक बात बताइए, बागेश्वर, बागेश्वर धाम में आप रहते हैं dhirendra shastri, आपको डर लगता है?
किसी के बाप से नहीं।
तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब, अब आपका,
डरें किसके बाप से? हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं, ना किसी के मकान पर कब्जा किया, ना हमने जमीनें छोड़ाई, ना किसी से दान लिया, तो किसके बाप से डरें? हम बांटने बैठे हैं तो सिर्फ हनुमान जी से डरते हैं, पाप से डरते हैं। हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत्य ना हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े, इससे डर लगता है।
लेकिन एक विषय है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और यह विषय मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूं। रामचरितमानस को लेकर बहुत सारी बयानबाजी हुई, किसी ने उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा, जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा। मैं स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर रहा हूं, और एक बिहार के मंत्री उन्होंने भी कहा, किसी ने इसको महिला विरोधी, किसी ने इसको दलित विरोधी कहा।
इस, इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है।
क्या कहते हैं आप?
राम के देश में राम के विरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोड्यूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है। ऐसे व्यक्ति के बारे में ना तो सोचना चाहिए ना बात करनी चाहिए। हरिहर निंदा सुने जो काना, हो ही पाप गौ घात समाना। माता पिता भगवान शिव भगवान विष्णु की निंदा करने वाले व्यक्ति को सुनना और उसको देखना गो हत्या बराबर पाप है।
आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लानिंग हो रही है और आपके विरोधी, विरोधियों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है। आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं। क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षा अब होनी चाहिए?
साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम। वैसे तो उन्होंने हमें सिक्योरिटी दे रखी है श्री हनुमान जी ने, लेकिन लौकिक व्यवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई व्यवस्था हो और है तो कोई दोष नहीं है या कोई बुराई नहीं। सबको डर, देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे, दरबार लगा रहे थे, कभी बात नहीं उठी। जब से पुरजोर तरीके से कन्वर्जन को रोका तब से लोगों को जलन हुई, तब से नए नए प्लांटेड सड़क, पूरी प्लांटेड लोगों का आना, प्लांटेड दरबार में चिल्लाना।
एक लॉबी आपके खिलाफ है
अभी कुछ दिन पहले एक प्लांटेड व्यक्ति का पोल खोला दरबार में ही, वो बीच दरबार में चिल्ला पड़ा। धाम पे भी प्लांटेड लोग आना, फिर ये छोटा सा, एक छोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना। ये सिर्फ और सिर्फ बागेश्वर धाम के जो आ, सेवक हैं उनको गिराने का एक बहुत बड़ा षड्यंत्र चल रहा, क्योंकि जो करोड़ों रुपए धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं, तो वो dhirendra krishna के ऊपर क्यों नहीं कर सकते?
जी।